छुटे भाबु आरे, छुटे भाबु आरे दिवान जी, आप से पहले भी कह चुका हूँ जब मालिक आते हैं तो नौकर उठते हैं नौकर उठते हैं, दिवान नहीं क्या चही है आको मैं पूछने आया हूँ, जमीन का क्या हुआ किसान साम and caan ोडने के लिए तयार достаточно छोडने के लिए तयार नहीं यह कहीए आप उसे निकालने के लिए तयार नहीं वह आया था यहाँ फर्यार लेकर दो फस्ते बरबाद हो चुकी हैं उसकी एक बार बारिश नहीं हुई, दूसरी बार ओले पड़े ओले हमने नहीं बस आये, सिर्फ जमीन उसे दी है लगान पर और लगान हमें मिलना ही चाहिए लगान तो वो हमेशा देता रहा है, वक्त पर, वक्त से पहले अब भी उसे देना होगा और मैं ले पर दिखाऊंगा सुख्या, चल मेरे साथ एई, यहाँ काली चरन कौन है? भुजूर, नौकर, तुमने हमारा हुकम नहीं सुना या लगान दो, या मुख काला करो हमारी जमीन से आप मालिक है, मुझे लग भी सकते हैं, निकाल भी सकते है लेकिन अपनी महनत के नाते, इस जमीन पे कुछ हक मेरा भी तो है हक? यह देखते हो मेरे हाथ में क्या है? यह है तुम्हारा हक उठो बाबा हमारे बीचाने की, हम मालिक हैं ये रियाया है हमारी, हमारा जब जी चाहे हम इसे जमीन से निगाल सकते है जमीन पर आपका हक है, तो किसान का भी हक है, आपके लिए ये सिर्फ जमीन है, उसके लिए माँ है, वो कैसे छोड़ दे ये जमीन, अभी बताता हूं हुप ह् हाँ को फिर क्या हुआ? बस यही हुआ कि एक चबक की हुए बिजली जैसे खेत में आ गई देवियों जैसा रूप, शिर्नी जैसी करच, माथे पे ऐसा तेज कि खरूँ का आदमी जूचाए मैं मंदिर जाता हूँ मालिक, देवी का उपासक हूँ मगर उसे देख के ऐसा लगा, जैसे दुर्गा, सरस्वती, लक्षिमी, सभी की च्षया हो उसके मुखपद